हाय एवरीवन, एपिसोड टू के स्टार्ट में हम देखते हैं कि ल्यूशी बार बार त्यान को टच करते हुए अपने सनग्लासेस हटा के रेड कलर को देख रहा होता है और वो बहुत ही शौक होता है कि त्यान को टच करने की वजह से उसे रेड कलर को देखते हुए चक्कर नहीं आ रहे हैं और वो बार बार ये चेक करते हुए अनबिलीवेबल कह रहा होता है। और त्यान तो अपने प्रोजेक्ट के बारे में बता रही होती है और वो सोच रही होती है कि इसे क्या मेरी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा है या फिर ये मेरी बातें सुन ही नहीं रहा है। और फिर त्यान इसे चिल्लाने लगती है कि प्रेसिडेंट लियूशी तुम्हें क्या लग रहा है, क्या तुम्हें मेरी बातों पर विश्वास नहीं है कि केविन ने मेरे प्रोजेक्ट को चुराया है, इसलिए तुम बार बार अनबिलीवेबल कह रहे हो। फिर ल्यूशी से कहता है कि मिस त्यान मैंने तुम्हारी बातें अच्छे से सुना हूँ, तो तुम फिक्र मत करो, मैं इस मैटर को अच्छे से इन्वेस्टिगेट करूँगा। तो त्यान कहती है कि ठीक है, फिर अपना प्रॉमिस भूलना मत, नहीं तो मैं लॉ और मीडिया को यूज़ करके अपना हक लेना जानती हूँ। और ये बोलकर त्यान गुस्से में यहाँ से चली जाती है। फिर हम देखते हैं कि ल्यूशी अपने पर्सनल डॉक्टर हुआई से मिलने जाता है और वो इसे त्यान के बारे में बताता है कि त्यान को टच करने से इसे रेड कलर देखने के बाद भी चक्कर नहीं आते हैं। तो डॉक्टर हुआई से कहता है कि शायद ये लड़की तुम्हारे फोबिया से रिलेटेड होगी। और हुआई ल्यूशी से कहता है कि देखो ये तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अब तक इस बीमारी की वजह से तुम्हारे बिहेवियर को देखकर लोग तुम्हें गलत समझ रहे थे, तुम्हें तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन मुझे पड़ता है क्योंकि मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम जल्द से जल्द अपना ये फोबिया ठीक कर लो और एक नॉर्मल ज़िंदगी जियो। तो अब से तुम इस लड़की को अपने क्लोज रखो ताकि तुम्हारी बीमारी ठीक हो पाए। फिर नेक्स्ट डे आ जाता है और ल्यूशी अपनी कंपनी में होता है। तभी असिस्टेंट उसे आके बताता है कि सच में केविन ने ही तियान का डिज़ाइन चुराया है। तो ल्यूशी से ऑर्डर देता है कि तुरंत ही केविन को जॉब से निकाल दो और हाँ, उस लड़की तियान के बारे में मुझे सब कुछ इन्वेस्टिगेट करके उसकी सारी इन्फॉर्मेशन मेरे पास लाओ। फिर हम देखते हैं कि ल्यूशी मीटिंग में होता है और कंपनी के सारे ग्रुप मेंबर्स ल्यूशी को कल एक डिनर पार्टी के लिए जाने के लिए बोल रहे होते हैं, क्योंकि उस डिनर पार्टी में एक फेमस टॉय डिज़ाइनर लुओ आने वाला है और कंपनी के सभी ग्रुप मेंबर्स लुओशी को एडवाइस दे रहे होते हैं कि अगर हम इस डिज़ाइनर लुओ को अपने कंपनी में ले लेंगे तो हमें बहुत फ़ायदा होगा। तो इससे पहले कि कोई और कंपनी लुओ को अपने साथ ले ले, हमें लेना चाहिए। फिर ल्यूशी अपने ऑफिस में होता है और असिस्टेंट इसे पार्टी के बारे में सब बता रहा होता है कि ये पार्टी में जाना सही नहीं होगा क्योंकि इसका थीम रेड होने वाला है। तो ऑफ कोर्स सारी डेकोरेशन रेड कलर में होने वाली है और अगर बॉस आप ऐसे सनग्लासेस पहन के जाओगे तो ये बहुत ही अजीब लगेगा। फिर ल्यूशी अपने असिस्टेंट से पूछता है कि मिस तियान की इन्वेस्टिगेशन कैसी चल रही है। तो असिस्टेंट ल्यूशी को तियान की पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन दिखा देता है और बताता है कि वो बहुत ही डेंजरस लड़की है और फाइटिंग में काफ़ी ज़्यादा आगे है और वो बहुत ही ताकतवर भी है, इसलिए बॉस मेरा तो यही सुझाव है कि आप उससे दूर ही रहो। तो लूशी कहता है कि लगता है मिस तियान बहुत ही पावरफुल गर्ल है, एक काम करो, तुम उसे कंपनी में इनवाइट करो, मुझे उससे कुछ बातें करनी है। फिर हम देखते हैं कि ल्यूशी एक जूस की बोतल रख कर त्यान का ही वेट कर रहा होता है और वो सोच रहा होता है कि उसे फिर से त्यान के ऊपर टेस्ट करना है। फिर त्यान यहाँ पर आ जाती है तो ल्यूशी अपने मन में सोच रहा होता है कि ये कितनी ऑर्डिनरी सी लड़की है, लेकिन आखिर ये मेरी फोबिया से कैसे रिलेटेड हो गई है। फिर त्यान भी यहाँ पर आने के बाद सनग्लासेस पहन लेती है और इसे पूछती है कि क्या प्रेसिडेंट ल्यूशी इन्वेस्टिगेशन का रिजल्ट आ गया है जो आपने मुझे बुलाया है। तो ल्यूशी से कहता है कि ये लो पहले कोल्ड ड्रिंक पियो, और वो इसे कोल्ड ड्रिंक देते हुए इसका हाथ टच कर रहा होता है और फिर अपने सनग्लासेस हटा के देख रहा होता है कि सच में उसे रेड कलर देखते हुए अब चक्कर नहीं आ रहा है। फिर ल्यूशी से बताता है कि सच में केविन ने ही तुम्हारा प्रोजेक्ट चुराया है, इसलिए मैंने उसे कंपनी से निकाल दिया हूँ और तुम फिक्र मत करो, मेरी कंपनी तुम्हें कॉपीराइट की पूरी फी देगी। तो त्यान कहती है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं इसमें ही खुश हूँ कि आपने इस मैटर को कैसे सॉल्व कर दिया है और मुझे जस्टिस मिल चुका है। तो लूशी से कहता है कि तुम मुझसे कुछ और भी मांग सकती थी, वैसे क्या तुम डिज़ाइनर टॉय डिनर पार्टी में आना चाहती हो? तो त्यान ये सुन के खुश हो जाती है और वो पूछती है कि क्या सच्ची में मैं आ सकती हूँ? तो लूशी कहता है कि हाँ बिल्कुल, लेकिन बस मेरी एक कंडीशन है, डिनर पार्टी के पूरे टाइम तुम्हें मेरा हाथ पकड़े रहना होगा। ये सुनकर तो त्यान बहुत ही गुस्सा हो जाती है और इससे कहती है कि गुड बाय, और ये बोलकर गुस्से में यहाँ से चली जाती है। फिर घर पे आने के बाद त्यान अपनी फ्रेंड रोज को इस बारे में बताती है कि इसने कितना गंदा ऑफर किया था और तुम्हें नहीं लगता कि ये पूरा एक छिछोरा लड़का है। तो रोज कहती है कि मुझे तो लग रहा है कि ये तो पूरा का पूरा डोमिनेटिंग सीईओ है। फिर नेक्स्ट डे आ जाता है और त्यान कहीं पर जा रही होती है, तभी वो एक डॉगी को देखकर उसके साथ खेलने लगती है और तभी हम देखते हैं कि कोई स्टॉकर उसका पीछा कर रहा है। तभी त्यान उसे देखकर डर जाती है और उसे फाइट करने लग जाती है और किसी को हेल्प के लिए बुला रही होती है। और यहीं पर ही ल्यूशी भी अपने असिस्टेंट के साथ कहीं पर जा रहा होता है और वो त्यान को स्टॉकर से फाइट करते हुए देख लेता है और वो भी त्यान की हेल्प करने के लिए हीरो की तरह वहां पर उसे स्टॉकर को मारने जाता है। पर ल्यूशी का किक उस स्टॉकर को नहीं लगता, बल्कि वो स्टॉकर ही ल्यूशी को एक पंच मार देता है। फिर ल्यूशी उसे गुस्से में मारने के लिए जाता है, तभी वो उसका रेड टी शर्ट देखकर बेहोश होकर वहीं पर ही गिर जाता है और वो स्टॉकर तो यहाँ से भाग जाता है। फिर त्यान ल्यूशी और असिस्टेंट को अपने घर ले आती है और वो ल्यूशी से कहती है कि वैसे तो स्टॉकर भाग गया, लेकिन मेरी हेल्प करने आने के लिए thank you. फिर ल्यूशी से कहता है कि मिस त्यान, मैं तुम्हें सच में सिंसियरली अपने साथ डिनर पार्टी में इनवाइट करना चाहता हूँ और शायद मैंने तुम्हें अपनी सिंसियरिटी नहीं दिखाया था। और फिर ल्यूशी इसे अपने पैसों का कार्ड दे रहा होता है, पर त्यान तो हंसकर वो कार्ड ऐसे ही फेंक देती है और फिर लूशी से कहती है कि वैसे आज मेरी हेल्प करने के लिए बहुत बहुत thank you, तो आप खुद यहाँ से जाओगे या फिर मैं तुम दोनों को घर से बाहर निकालूं? फिर ल्यूशी अपने असिस्टेंट के साथ घर से बाहर आ जाता है। तभी इतने में त्यान डोर ओपन करती है तो लूशी खुश हो जाता है कि शायद अब वो उसका ऑफर मान गई है, पर वो तो इसका कार्ड रिटर्न दे रही होती है और फिर वो दरवाज़ा बंद करने जा रही होती है। तभी ल्यूशी दरवाज़ा रोक लेता है और इसे कहता है कि ये डिनर पार्टी सच में बहुत ही रेयर अपॉर्चुनिटी है तुम्हारे लिए, और वो इसे डिनर पार्टी का इनविटेशन कार्ड दिखा रहा होता है।
और त्यान तो वो कार्ड देखकर बहुत ही खुश हो जाती है और कहती है कि इसमें तो मेरे सीनियर लुओ भी आने वाले हैं। अगर तुम दोनों मुझे इस बारे में पहले बताते तो मैं तो कब का डिनर पार्टी में जाने के लिए रेडी हो चुकी होती। फिर हम देखते हैं कि ल्यूशी और त्यान दोनों डिनर पार्टी के लिए रेडी हो जाते हैं और असिस्टेंट इन दोनों को बताता है कि क्योंकि इस डिनर पार्टी का थीम रेड है, इसलिए आप दोनों को ही कुछ ना कुछ रेड पहनना होगा। फिर स्टाफ ल्यूशी के लिए टाई लेकर आते हैं तो ल्यूशी त्यान से कहता है कि तुम मुझे टाई पहनाओ। तो त्यान कहती है कि क्या मुझे ये भी सर्विस निभानी पड़ेगी? तो ल्यूशी कहता है कि तुम्हें जो सोचना है वो सोच लो। फिर त्यान ल्यूशी को टाई पहना ही देती है और फिर ल्यूशी इसका हाथ पकड़ता है और इसके बालों में वो क्लिप लगा देता है और फिर त्यान का हाथ पकड़ के कहता है कि चलो अब पार्टी के लिए चलते हैं। फिर ये दोनों पार्टी में आ जाते हैं और ल्यूशी देख रहा होता है कि सारी डेकोरेशन रेड कलर में है और वो बहुत ही नर्वस फील कर रहा होता है और वो त्यान से कहता है कि तुम भूल कर भी मेरा हाथ छोड़कर कहीं पर भी मत जाना, यही तुम्हारी आज रात की ड्यूटी है। फिर ये लोग पार्टी में इधर उधर घूम रहे होते हैं और सारी खाने की चीज़ें भी खा रहे होते हैं और ल्यूशी तो बहुत ही खुश होता है कि अब वो रेड कलर की चीज़ों को कितनी आसानी से देख सकता है। तभी यहाँ पर ल्यूशी की चाइल्डहुड फ्रेंड वेंचुअन भी आ जाती है और वो त्यान और ल्यूशी को ऐसे हाथ पकड़े देखकर जेलस हो रही होती है और ल्यूशी से पूछती है कि लड़की कौन है। तो ल्यूशी से बताता है कि ये मेरी आज की डेट है। फिर वेंचुअन ल्यूशी से कहती है कि ये कितनी इंपॉर्टेंट डिनर पार्टी है, तो इसमें तुमने एक आम सी लड़की को यहाँ पर क्यों लेकर आए हो अपने साथ? क्यों ना आज की डिनर पार्टी के लिए तुम मेरे साथ पार्टनर बन जाओ। ये सुनकर त्यान ल्यूशी का हाथ छोड़ देती है, पर ल्यूशी जल्दी से फिर से त्यान का हाथ पकड़ लेता है। फिर वेंचुअन त्यान से कहती है कि आखिर तुम ल्यूशी का हाथ क्यों नहीं छोड़ रही हो? तो त्यान इसे बताती है कि मैं नहीं बल्कि तुम्हारा फ्रेंड ल्यूशी ही मेरा हाथ नहीं छोड़ रहा है। फिर ल्यूशी वेंचुअन से कहता है कि मैंने ही मिस त्यान को अपने साथ यहाँ पर लेकर आया हूँ, इसलिए तुम जाकर पार्टी एंजॉय करो, मुझे अभी कुछ काम है। फिर ल्यूशी त्यान को लेकर उसी डिजाइनर लुओ के पास आता है, पर लुओ तो बहुत ही एरोगेंट होता है और वो तो इन लोग से बात ही नहीं करना चाह रहा होता है। तो ल्यूशी उसे एक गेम के लिए चैलेंज करता है और फिर गेम जीतने के बाद ल्यूशी उसे अपना बिजनेस कार्ड देता है और फिर वो यहाँ से चला जाता है। फिर ल्यूशी और तियान मिलके फिर से उसे ही ढूंढ रहे होते हैं। तभी तियान उसे देख लेती है और कहती है कि देखो सीनियर वहाँ पर है, पर वो फिर से यहाँ से भाग जाता है और ल्यूशी उसके पीछे जाने को करता है। तभी उसको सारी लड़कियाँ घेर लेती हैं और इस भीड़ की वजह से ल्यूशी से तियान का हाथ छूट जाता है और ल्यूशी इन लड़कियों के बीच में फंस जाता है। और तभी इतने में बहुत सारे बलून्स और रेड कलर की चीज़ें ऊपर उड़ाई जाती हैं और इन सारी रेड कलर की चीज़ों को देखने की वजह से ल्यूशी को चक्कर आने लगते हैं और वो बेहोश होकर गिरने वाला होता है। तभी इतने में त्यान सभी लड़कियों को साइड करते हुए ल्यूशी के पास आ जाती है और उसे गिरने से बचा लेती है और फिर त्यान के टच करते ही ल्यूशी को होश आ जाता है। और इसी के साथ एपिसोड टू यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।